Hello friends, welcome back to my YouTube channel तो friends, आज के इस वीडियो में हम एक pull-up workout application देखने जा रहे हैं अगर आपका pull-ups weak है तो आप उस application को use करके pull-ups करना सीख सकते हैं तो चलिए, शुरू करते हैं सबसे पहले play store को open कर लिजए और यहाँ पर type करें 100 pull-ups तो friends, यह अप्लिकेशन है जो आपको install करना है हम installation स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा installation complete हो चुका है तो अब हम इसे open कर लेते हैं open करने वे कुछ ऐसा interface आपको मिलेगा यह आप देख सकते हैं सारे type के जो pull-ups होते हैं वो सब यहाँ पर आपको available है regular pull-ups, wide grip, close grip और उपर में देखेंगे corner पर right side में तो आपको इसका settings मिल जाएगा यह आप देख सकते हैं तो फिलाल के लिए हम लोग इसको continue पर tap करेंगे जो नीचे में आप देख रहे हैं ओके उसके बाद यह gains begin तो यहाँ पर यह बता रहा है कि आपका जो plan है वो कैसा रहेगा free workouts per week करना है एक दिन का rest लेना in between यह आप देख सकते हैं और उपर में आप देखेंगे कि यह level 1 beginner plan है तो ज़्यादा issue नहीं होगा इसको करने में आपको तो आप directly यहाँ से plan start कर सकते हैं उसके नीचे आप देखेंगे कि काफे सारे icons बने हुए यसे हम currently pull ups वाले section में है उसके बगल में हमारा goal का icon बना हुआ है तो यहाँ पर आपका जो current goal है वो 5 का है यह आप देख सकते हैं March pull up आपको लगाने है अपने training में और आपको जो main goal है वो 100 का है यह आप देख सकते हैं उसके बाद जो हमारा option है वो statistics का है जैसे जैसे आपने plan को proceed करेंगे उसी तरीके से हाँ पर आप अपना statistics के थूँ देख सकते हैं कि कैसे आपका progress हो रहा है उसके बाद leaderboard का option है अगर आप इस पर login करते हैं जैसे हम अभी आपको login करके दिखाते हैं पहले आपको register पर क्लिक करना होगा तो friends यह आप देख सकते हैं कि हम लोगों ने इस पर register कर लिया है इस leaderboard पर यहाँ पर आप देख पाएंगे कि कितने सारे लोग यहाँ top 100 में है जो इस application को use कर रहा है आप देख सकते हैं friends इन सब का ranking आप देख सकते हैं इस वक्ट जो number one पर है वो को यूक्रेन का है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो आप अगर चाहें तो आप यहाँ पर register करके अपना ranking वगरा देख सकते हैं आप daily कितने pull ups लगा रहा है तो इस तरीके से आपको थोड़ा motivation मिलेगा नीचे में आप देखेंगे तो add friend का option मिल जाएगा name change करने का option मिल जाएगा तो इस तरीके से आपने friends को refer कर सकते हैं अपना नाम change कर सकते हैं इस application में उसके बाद हमारा reminder का option है reminder को आप अपने अलाम की तरह यूज कर सकते हैं और यह जो icon बना हुआ था timer वाला उस पर click करिए और अपने हिसाब से यहाँ पर जो time है वो आप set कर सकते हैं और ok पर tap कर दीजे आपका reminder set हो जाएगा हम default ही रहे हैं अभी के लिए उसके बाद हमारा data का option है अगर आप इस application में registered है ok तो आप अपने data को import कर सकते हैं अगर अपने phone को आप change करते हैं या इस application को uninstall करते हैं तो अपने data को आप यहाँ से import export और data को clear भी कर सकते हैं उसके बाद हम settings पर जाते हैं settings पर जाएंगे तो कुछ नहीं मिलता है यहाँ पर rate application, privacy policy version info जो हमारे किसी काम कर नहीं है तो फिरेंट समलक वापस अपने first option यानि कि जो plan वाल option है वहाँ जाते हैं start पर tap करिये तो यहाँ आप देख सकते हैं कि एक guide आपको मिलेगा आपको बता रहा है कि कैसे आपको pull up perform करना है यह एक stamina test है यह check करेगा कि आप कितने pull ups लगा रहे हैं तो हम यहाँ पर 5 रखते हैं कि एक बार में 5 लगा done कर दीजे तो 5 के हिसाब से जो best plans है वो सारे plans आपको यहाँ पर available हो जाएंगे यह आप देख सकते हैं first day आपको कुछ इस तरीके से work out करना है आपको 5 set लगाने है pull ups के, 2-2 के और 1-1 के यह आप देख सकते हैं day 2 में आपको कुछ ऐसा करना है और day 3 में आपको यह work out करना है उसके बाद जो है वो rest है तो day 1 पे हम लोग tap करते हैं यह जो arrow बना हुआ इस पर tap करिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे आपको perform करना है आप लगा लिजिए 2 pull up लगाने के बाद उसके बाद आप देखेंगे कि आपका plan यहाँ पर successful हो गया है then पर click कर दीजिए यह आपका rest time है rest time को आप stop कर सकते हैं 30 seconds का पूरा complete rest time मिलेगा और यहाँ पर आप इस rest को stop भी कर सकते हैं उसके बाद आप फिर से जब दो लगा लेंगे तो done पर tap कर दीजिए तो friends इस तरीके से आप अपना पूरा workout complete कर लिजिए workout complete करने के बाद यह बताएगा आपको तो उसका थोड़ा issue हो सकता है उसी तरीके से हम day two में आ जाएंगे वो बिल्बुल सेम तरीका है उसको follow कर यह ओके आपको बहुत ही help हो जाएगा full up अगरा अच्छे से करने के लिए तो friends यह था इस application का पूरा complete tutorial तो कैसे लगी आपको वीडियो वीडियो गर अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक कर लिजे और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और भी इसी तरीके के नए वीडियो के लिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में friends तब तक के लिए बाई बाई